हेलो फ्रेंट्स वेल्कम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल नौलिज विद आलोक सिंग राजपूत मैं आज आज आट अफ्रेल 2020 की सभी कर्मचारियों और पैंसन्स के लिए दिनबर की दो महत्पूर्ण खबरे ले गया हूं दोनों की दोनों न्यूजी बहुत की latest notification के लिए आप इस घंटे के निसान को तबहा करके all notifications को select के लिए तभी आपके पास हमारी वीडियो की latest notification आप आइग को व्यूज को गोच्कर पाएंगे चली आपको लेके चलते हैं उसमें extension किये गया उसी regarding notification है आप subject में देख सकते हैं extension of tenure of all the officers working as deputy director, director, joint secretary or at equivalent level who have been appointed under the central staffing scheme and through CSB procedure. तो आप देख सकते हैं इसमें वो date भी आप देख लिजे इसमें the appointment committee of the cabinet has approved the extension of tenure except on completion of tenure, extended tenure on superannuation of all the officers working as deputy director, director, joint secretary or at equivalent level appointed under the central staffing scheme or through CSB procedure and completing their regular extended tenure between the period from 25-3-2020 to 30-04-2024 period up to 30-06-2020 or until further orders which is earlier. तो आप देख सकते हैं जिन भी officers की जो सामनी आप देख सकते हैं चाब हो deputy director हो, director हो या joint secretary हो उसके equivalent level के officer थे जिनका जो आप देख सकते हैं extended tenure जो किया गया वो 30 June के लिए किया गया लेकिन उनके बीच में आप देख सकते हैं जो 25 मार 2020 से 30 अपरेल 2020 के बीच में जिनका जो tenure पूरा हो रहा था उनको 30 June तक 2020 तक जो है उनको tenure extended किया गया है तो उसी के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन हैं दूसी न्यूस की तब लेके चलते हैं दूसी न्यूस भी आ रही है आप देख सकते हैं वो भी D.O.P.T. की तर देख सकते हैं दोनों न्यूस बहुत इंपोटेंट थे हैं अच्छा लगा दो लाइक करिए शेर करिए सभी दोस्तों के साथ में इसी न्यूस और अपडेट्स के माचेन को सब्सक्राइब कर लेगा मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू सो मच